ओम शांति। पच्चीस मार्च दो हज़ार चौबीस आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। आज का मंथन हम प्रतिदिन करते आते हैं, रोजाना सवेरे छह बजे, शाम को चार बजे और पांच से छह हम आज के सहज राजयोग का भी मंथन करते हैं। तीनों में गूगल मीट पर और यूट्यूब पर लाइव चलता है। आप भी जैसे जुड़ना चाहें जुड़ सकते हैं। उनका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और यदि आपको वो लिंक नहीं मिल रहा है और यदि आप भी इस मुरली मंथन में शामिल होना चाहते हैं और आप लाइव नहीं हो सकते हैं तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर से मैसेज करके लिंक भी प्राप्त कर सकते हैं और अपना सुझाव और अपना विचार भी लिखकर भेज सकते हैं। वो फिर किसी दिन मुरली मंथन में जोड़ दिया जाएगा। ओम शांति। आज की मुरली का सार। मीठा मीठा बाबा कहते, मीठे बच्चे अंतर्मुखी बन विचार सागर मंथन करो। अंतर्मुखी बनना अर्थात स्वयं का स्वयं को देखना, स्वयं ने स्वयं को देखना, उसको परखना, उसमें क्या क्या कमियां हैं और उन कमियों को निकालने का पुरुषार्थ करना, ये कहलाता है सागर मंथन। ये सागर मंथन किसका है? ये सागर मंथन है बाबा ज्ञान सागर के सागर का। जब हम परमात्म ज्ञान के आधार पर अपनी कमियों को चेक करते हैं और उनको चेंज करते हैं, ये है बाबा के ज्ञान का अपनी बुद्धि में मंथन करना, उसके आधार पर जांचना कि क्या जो हम करते हैं वो कितना ठीक है, कितना रॉन्ग है, कितनी कमी है, उसको कैसे निकालना है। ये है स्वयं के साथ स्वयं बैठकर बाबा की श्रीमत के अनुसार अपना आपको जांचना और परिवर्तन करना।
ये कहलाता है सागर मंथन, मतलब बाबा और मैं, बस हम बाबा के ज्ञान सागर का मंथन कर रहे हैं। इस मंथन को हम तभी अच्छी तरह कर सकते हैं जब हमने बाबा के द्वारा प्राप्त ज्ञान को अच्छी तरह मंथन करके अपने जीवन में लाने का पुरुषार्थ किया है। पहले तो बाबा का ज्ञान समझ में आए, और बाबा का ज्ञान समझ में नहीं आया तो फिर मंथन भी ठीक नहीं करेंगे। इसलिए ज्ञान सागर बाबा का मंथन, बाबा कहते बच्चे, क्योंकि हम अपनी मत से किसी मुरली को पढ़ेंगे, मुरली को सुनेंगे, तो वो अपनी मत के अनुसार हम अपने ही मतलब का अर्थ निकाल लेंगे। जैसे भक्ति मार्ग के अंदर भी हमें जो संत महात्मा गुरुजी पंडित जी बैठकर जो भी कथा सुनाते थे वो अपने मत से ही उसका अर्थ बता देते थे और हमने भी उसी मत से उसका अर्थ ले लिया। परंतु अब बाबा कहते बच्चे, मेरी मुरली का मंथन मेरे अनुसार करना है, अपनी मन मत के अनुसार नहीं करना, किसी दीदी और भाई जी के मत के अनुसार नहीं करना। हर एक आत्मा ने मुरली का मंथन भी मेरी मत के अनुसार करना है। यदि आपने अपनी मन मत से उसका अर्थ कुछ भी निकाल लिया तो वो आपको आगे बढ़ने की बजाय गिरने वाला भी बना सकता है, क्योंकि मन मत से हम अर्थ ले लेते हैं। जी,
जैसे कि उदाहरण दीजिए ना एक।
उदाहरण दे, उदाहरण के लिए क्या होता है कि एक ही बात है कि बाबा को याद करो, बहुत ही सिंपल सी बात है कि बाबा को याद करो। अब भक्ति मार्ग वाले हमारे सभी भाई बहनों ने अपनी अपनी रीति से अर्थ लिया। उन्होंने किसी ने अर्थ ले लिया कि शिव बाबा शिव बाबा शिव बाबा करो, ये तो बाद में बाबा को बताना पड़ा कि शिव बाबा नहीं रटना है भाई, याद करो का अर्थ, क्योंकि जो कुछ वो सुनता आया है अर्थ तो वही लेगा ना। अब जो आया है ध्यान करने वाली तरफ से, वो समझता है कि हमने शिव बाबा का बैठकर ध्यान करना है, शिव बाबा के चित्र पर अपना ध्यान लगाना है। तो अब वो ध्यान लगाता है, शिव बाबा को ध्यान करता रहता है, शिव बाबा को अपनी बुद्धि में आंखें बंद करके देखता रहता है, तो उसके बार बार ध्यान को उधर ले जाएगा। अब उसका याद करना उसका याद करना, बात कहाँ अंतर आएगा। ठीक इसी प्रकार से जो चक्रासन वाले आए हैं, जो चक्रा चक्रों को जागृत कुंडलिनी जागरण करने वाले थे, उन्होंने अपने चक्रों को ही याद करना शुरू कर दिया, तो उन्होंने उस ज्ञान को उसी तरफ मोड़ दिया। अब कोई विपश्यना करके आया है, उसने भी ज्ञान को अपना विपश्यना के आधार से मोड़ दिया। याद करने का मतलब हर एक ने अपनी अपनी रीति लेना है, क्योंकि जो कुछ वो जानता है, जो रेकी वाले थे उन्होंने रेकी के हिसाब से समझना शुरू कर दिया, जो मतलब मेडिटेशन को जैसा समझते थे उन्होंने अपनी रीति से उसका अर्थ ले लेना है। जैसे एक दोहा मुझे याद आता है, एक दोहा बिहारी ने लिखा था। बिहारी एक बहुत बड़े कवि हुए और सच से उन्होंने बिहारी सत सही लिखी थी, और उसके अंदर जो एक दोहा लिखा थे नी, और उस दोहे के जो है ना इतने सारे अर्थ निकाल दिए गए, इतने सारे अर्थ निकाल दिए जिसकी कोई सीमा नहीं। हर एक ने अपनी अपनी जातन की झाई पड़े श्याम हरित दुती होए, मतलब इसके अंदर इससे पहली लाइन थी कि राधा को याद करें ना, राधा नागरी सोए, राधा नागरी सोए, मतलब ये तीन चीजें हैं, एक राधा होती है, एक नागर मोथे के बीज होते हैं और एक सोए के बीज होते हैं। मतलब ये तीनों को मिला दें, मतलब डॉक्टर कहता है, इसका अनुवाद करता है कि हम इन तीनों को मिला दें तो आपके चेहरे पर झाइयां पड़ी होंगी ना, वो भी जो है ना क्या हो जाएंगी, हरित हो जाएंगी। काली झाइयां भी श्याम हरित दुती हुए, हरी हो जाएंगी, चमक उठेगा चेहरा आपका। और इसी प्रकार से मतलब वो जो दूसरा है भगत है, वो ये अर्थ लेता है कि तुम जो है ना राधा को याद करेंगे तो कृष्ण भी तुम्हारे सामने आ जाएंगे। अब अर्थ लेने की बात है, ठीक है, नागर मोथे को मतलब राधा जो है ना एक बहुत सुंदर ना, ना, नारी है, नगर की रहने वाली है, उसको याद करेंगे तो कृष्ण भी आपके पास दौड़े चले आएंगे। पर हर एक का अर्थ लेना है अपना तरीका तरीका। तो इसी प्रकार से सारी दुनिया अर्थ लेती है और ले रही है और लेगी। इसलिए बाबा कहते हैं आपस में बैठकर मंथन करो, क्योंकि एक कह रहा है, दूसरा कह रहा है, तीसरा कह रहा है, चौथा कह रहा है, फिर भी आप उसे चेक करो कि बाबा क्या कहते हैं। एक बार बात में समझ में नहीं आई, बाबा कुछ भी कह के चले गए, दूसरी मुरली में आपने पढ़ा, आपको समझ में आ गया कि बाबा कहते योग नहीं याद करो। याद का मतलब होता है प्यार, याद का मतलब होता है अपने आप को बाबा की श्रीमत पर चलाना। तो ये बातें जब समझ में आ जाती हैं तब हम सही रीति से अर्थ ले सकते हैं, और नहीं तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा और लाभ होने की बजाय समय वेस्ट हो जाएगा, और समय वेस्ट होना माना वो भी नुकसान हुआ।
वो भी नुकसान हुआ। तो इसलिए एक एक बात को, क्योंकि बाबा ने कब कुछ कहा, कब कुछ कहा, कब कुछ कहा, अलग अलग दो तीन बातें आ जाएं तो उन दो तीन बातों पर बैठकर सोचना है कि इसमें से कौन सी बात को माने, कौन।
बाबा जी जो आप समझाते हो ना, वो भी हम बैठ के सोचते हैं कि अगर एक्सेप्ट करना हो तो करते हैं, बुद्धि एक्सेप्ट करती है तो, है ना।
हाँ, उसके बाद भी सोचना है, मतलब उसके बाद भी सोचना है कि क्या ये वाक्य में बाबा ने कहा है, क्या बाबा जो कह रहे हैं वो यही है।
आपने तो कहा था हाँ, ऐसे रट्टा नहीं मारते हैं।
मतलब आपने केवल अंधविश्वास मेरे ऊपर करके अपने जीवन में लाया, वो भी आपको आगे बढ़ने से रोक सकता है। मतलब ये बात भी बहुत अच्छी तरह से समझ लेनी है।
फिर योग नहीं लगता ऐसे, योग तभी लगेगा जब हम उस बात को मंथन करेंगे।
हाँ, जब हम अपनी बुद्धि में वाक्य में समझ करके ही उसको धारण करेंगे, क्योंकि यदि आपको बाबा ने कभी कुछ सुना है आपने बाबा से और वो कुछ और था और मैं कुछ और बता रहा हूं तो मैं गलत हो सकता हूं। ये बात बुद्धि में अच्छी तरह समझ लेनी है। ये नहीं कि परफेक्ट है, परफेक्ट इस दुनिया में कोई भी नहीं सिवाय परमपिता परमात्मा के। ये बात हमारी बुद्धि में होगी तो फिर आप अगले दिन उस पॉइंट को ला सकते हैं, रख सकते हैं कि बाबा ने तो ऐसे कहा है और आप ऐसे कह रहे हैं, तो फिर मेरे को भी समझ में आ सकता है, हम उस पर विचार सागर मंथन कर सकते हैं। इतना अलर्ट होकर के मुरली को सुनना है और उसके बाद भी मंथन करना है, फिर बाद में भी मंथन हो सकता है। ये नहीं कि आज हमने जो सोच लिया वो फाइनल, क्योंकि मैं जब से आया हूं तब से मेरे को अपने आप को रोज बदलना पड़ रहा है, रोजाना मुझे चेंज करना पड़ रहा है। तो इसलिए फाइनल कोई भी देहधारी नहीं हो सकता, परफेक्ट कोई भी देहधारी नहीं हो सकता। तो इसलिए मुरली मंथन करने पर बाबा आज हमें कह रहे हैं कि मुरली का क्या करो, मंथन करो। तो एक है अपने आप से मुरली मंथन करना, एक है सबके साथ बैठकर मुरली मंथन करना। तो तुम बाप समान टीचर बा,
इसका इसका मतलब रोज रोज चेंज हो रहा है, हमारे में रोज चेंज हो रहा है।
बाबा का ज्ञान की बातें देखो, बाबा की मुरली वही है। जब हम तीन बार पढ़ते हैं तो तीन बार मुझे तीन अर्थ मिल जाते हैं। अब सोचो ना कि चेंज है ना, एक बार यदि मेरे को, हाँ जी,
ये तो सही कह रहे हैं आप, बार बार बदलते रहते हैं। किसी मुरली में कुछ कहते हैं, किसी मुरली में कुछ कहते हैं।
अब मैं क्या करूं, जो मुझे समझ में आ रहा है इस यही ये इसी
ये मैंने आपको क्वेश्चन भी पूछा था, आप कितनी बार रिकॉर्ड करते हैं, मुझे पता नहीं था, या तीन बार रिकॉर्ड करते हैं।
हाँ मतलब तीन,
तो मैंने सुनता था आपकी मुरली, यहाँ पता चला है एक बार।
हाँ तो तीन बार मुरली पढ़ता हूं तो मैं देखता हूं कि तीनों बार ही मेरे को कुछ और ही समझ में आ रहा होता है। तो उन तीनों को आप यदि सुन लेते हैं, फिर बैठकर मेरा दिमाग खाते हैं, तो मेरे को कुछ समझ में आएगा ना, मेरा दिमाग में आएगा ना कि ठीक क्या है।
पूरा पूरा नहीं खाते, आपको थोड़ा रखते हैं बचा के।
<laughs> चलो
दिमाग में खाते हैं।
ऐसा ना चर्चा तो करेंगे ना, जब तक आप सुनेंगे नहीं, अलग अलग बात सुनेंगे तब तो चर्चा हो सकेगी ना, अदरवाइज तो चर्चा नहीं होगी। क्योंकि हमें मुझे इस बात के लिए ना डॉक्टर साहब बहुत याद आते हैं, हमें डॉक्टर साहब याद बहुत आते हैं। एक वो आना छोड़ दिया है कुछ दिनों से। उनकी ये विशेषता थी कि आज मैंने कुछ कह दिया ना, कल दूसरे दिन मैंने आके कुछ कहा तो कहते कल आपने ये कहा था, आज आपने ये कहा, बुद्धू बनाते हो आप हमें।
कौन भाई थे?
हमारे साथ एक डॉक्टर साहब हैं, वो आना आजकल छोड़ रखा है, बिजी हैं कुछ, और उन्होंने मतलब उनकी विशेषता थी कि मुरली को इतना ध्यान से सुनते थे कि आज मैंने कुछ कह दिया और कल यदि मैंने उसमें कुछ चेंज किया, बाबा कुछ चेंज कर दे, तो वो बस यही कहते थे, बस आप हमें बुद्धू बनाते हो, ये कल ये कहा था आज ये कह रहे हो। फिर उनके साथ चर्चा करनी पड़ती थी।
ये तो है भाई जी, ये बात तो मैं भी कह रहा हूँ आपको कि आप कभी कुछ कहते हो कभी कुछ कहते हो, वैसे बाबा कहते हैं ना वैसे बदलते रहते हैं, आप भी बदलते रहते हो।
हाँ जी, तो मतलब इसलिए जब बात बदले ना, जब बात बदले ना तो उन बातों को सामने लाओ, तो फिर हम उस पर सब बैठकर चर्चा करें, तब हम सत्य तक पहुंच सकेंगे।
आपकी तीनों मुरली
ठीक है,
नहीं समझ आ जाती है भाई, ये तीनों मुरलियां सुन के हल तो निकल आता है।
तो खुशी और नशा रहेगा, तुम बाप समान टीचर बन जाएंगे। खुशी कब आती है?
तो इनका कैमरा बंद करवाओ। ये संतोष भाई जी ना कैमरा नहीं इधर उधर घूमते रहते हैं, इससे थोड़ा वो होते हैं। इनको कहते कैमरा ना बंद कर रखे है बड़ा, या तो स्थिर होकर बैठे हैं, नहीं तो कैमरा बंद करते हैं।
कोई बात नहीं भाई,
ये कर्म योगी हैं, आप आप उनकी आवाज तो नहीं करते ना, उन्होंने साउंड बंद कर रखी है। तो उसके लिए क्या है कि हमें है ना साइड सीन देखते रहना चाहिए, साइड सीन देखते हुए भी हमें उधर से बुद्धि हटा लेनी है।
और किसी का कैमरा ऑन नहीं रहता ना, इसी पर ज्यादा नजर जाती है, कभी कुछ कर जाते करते
नहीं मत
तभी तो बाबा कहता है अंतर्मुखी होकर बैठो।
मतलब सिर्फ हमने जो है ना उतना देखना है जितना हमारे लिए है। आप सिर्फ मेरे वाले उस पर देखते रहो, आवाज आती रहेगी।
आप वाले तो देखते हैं, लेकिन बीच में ये डिस्टर्ब कर देते हैं, इसलिए कह रहे हैं।
ये तो आपकी तरफ ही मुंह रखा हमने, मुंह कर रखा आपकी तरफ।
बस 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 देखो ना, मे, मेरे पास आपको तीनों दिखाई दे रहे हैं, शिव बाबा भी दिखाई दे रहा है, ब्रह्मा बाबा भी दिखाई दे रहा है, नीचे मेरा भी दिखाई दे रहा है। उनको देखो। तो मेरे बात, खुशी हमें कब मिलती है? जब हमारे पास सुधार आता है। जैसे ही सुधार आना रुक जाता है तो हमारी खुशी भी रुक जाती है, और लगातार हम सुधार करते रहेंगे तो हमारी खुशी भी बनी रहेगी, नशा भी बना रहेगा, तुम बाप समान टीचर बन जाएंगे। प्रश्न, किस आधार पर अंदर की खुशी स्थायी रह सकती है? कौन सी ऐसी बात, कौन सी कौन सा ऐसा आधार है जो हम सदा खुश रहेंगे? उत्तर, स्थायी खुशी तब रहेगी जब औरों का भी कल्याण कर सको। सबको खुशी कर खुश करेंगे, जब औरों का कल्याण करेंगे, उनको खुशी देंगे, औरों की खुशी में हमारी खुशी है, डबल खुशी है। एक तो अब उनको खुशी मिल रही है, उनको खुशी देते समय भी हमें खुशी हो रही है, और जो हमने उनको खुशी दे रही दे दी है उसके बदले और खुशी भी मिलेगी। आप देंगे एक बार, मिलेगी दो बार। ये भी वंडरफुल राज है। अभी आप उनको खुशी दे रहे हो, उनको खुशी मिल रही है तो भी आप खुश हो रहे हो, और उसके बाद जब वो आपको रिटर्न करेंगे खुशी तो भी आप खुश होंगे। फायदा है ना, कितने बड़े फायदे हैं, वर्तमान में भी फायदा और भविष्य में भी फायदा। रहम दिल बनो तो खुशी रहे। जो रहम दिल बनते हैं उनकी बुद्धि में रहता है, ओ ओ हमें सर्व आत्माओं का बाप पढ़ा रहे हैं, पावन बना रहे हैं, हम विश्व का महाराजा बनते हैं। ऐसी खुशी का वे दान करते रहते हैं, ऐसी खुशी का वे दान करते रहते हैं। और जो खुशी का दान करते रहेंगे तो इसका मतलब सीधा सा सबूत है, सदा खुशी वो दान कर सकता है जो सदा खुश है। तो सदा खुश रहने का कितना आसान तरीका है कि आप खुशियां बांटते रहो। खुशियां कहा भी जाता है कि खुशियां बांटनी बांटनी चाहिए, जितना बांटो उतनी खुशी बढ़ती है, और दुख को जितना बंद करो उतना दुख जल्दी खत्म होता है। जितना दुख का प्रचार करते रहेंगे, जो भी आवे उसके सामने रोने बैठ जाओ, हाय मैं दुखी हूं, हाय मैं दुखी हूं, तो दुख बढ़ेगा, दुख कम होने वाला नहीं। खुशी बांटेंगे तो खुशी बढ़ेगी, जिसको बढ़ाना हो उसको बांटो। ओम शांति। रूहानी बाप रूहानी बच्चों से पूछते हैं, बच्चे ये ओम शांति किसने कहा? बच्चों ने कहा शिव बाबा ने कहा। हाँ, बाबा खुद कहते हैं हाँ शिव बाबा ने कहा, क्योंकि बच्चों को मालूम है ये सभी आत्माओं का बाप है। कहते हैं मैं कल्प कल्प इस रथ में ही आकर पढ़ाता, मैं हर कल्प आकर इस रथ में ही आकर पढ़ाता हूं। अब ये हुआ पढ़ाने वाला टीचर। शिव बाबा कौन हो गया? पढ़ाने वाला टीचर। तो कहेगा गुड मॉर्निंग, बच्चे भी कहेंगे गुड मॉर्निंग। ये बच्चे जानते हैं कि आत्माओं को परम आत्मा गुड मॉर्निंग करते हैं। लौकिक रीति से गुड मॉर्निंग तो बहुत ही करते रहते हैं। ये तो बेहद का बाप है जो आकर पढ़ाते हैं। और आकर उनका परिचय भी हमें कब मिलता है? जब वो आकर गुड मॉर्निंग करते हैं। बच्चों को सारे झाड़ अथवा ड्रामा का राज समझाते हैं, क्योंकि जब तक बाबा कहते मैं आके नमस्ते ना करूं तुम्हें क्या पता लगे, कैसे पता लगे कि बाप आ गया है। क्योंकि आवाज को समझना सबके बस की बात नहीं है कि बाबा की हमने साकार मुरलियां रिकॉर्डेड सुनी है तो हमें कोई, क्योंकि हमने मुरली में सुना है, बाबा को तो हमने वैसे सुना नहीं कि अंतर कर सके कि बाबा मुरली में मुरली चलाते वक्त ऐसे बोलते थे और मुरली नहीं चलाते थे तो ऐसे बोलते थे, क्योंकि हमारे पास अवेलेबल है साकार मुरलियां। तो ये अंतर उस समय के भाई बहन ही बता सकते थे। और ये भी हमारा चांस बना कि ऐसे भाई बहनों से मिलने का मौका मिला और उनसे पूछा कि आपको कैसे पता लगता था कि शिव बाबा आ गया है, क्योंकि आवाज तो बदलती नहीं थी। कहते नहीं, हमें पता लगता था जैसे ही बाबा खंगार करते थे <clears throat> बस हम समझ जाते थे शेर आ गया है। मतलब उनकी खंगार से ही पता लगता था। और फिर बाबा का शरीर ऐसे हो जाता था जैसे बस, मतलब सारी कोई बीमारी, कोई कमी, कोई कमी, वैसे ही नहीं समझ सकते थे कि ब्रह्मा बाबा को कोई रोग है, परंतु उस समय एक विशेष शक्ति आ जाती थी उनके अंदर। हम कहते थे बस अब शेर आ गया, तो शेर आ गया में शिव बाबा आ गया। हाँ जी,
आवाज से तो नहीं पहचाने जाते बाबा, पर ज्ञान से पहचान जाते हैं।
शरीर एकदम
ज्ञान कैसा है, ज्ञान के आधार पर बाबा पहचान होता।
ज्ञान तो देखो, ज्ञान तो भाई, ज्ञान तो जब हम बहुत देर तक सुनेंगे तब समझ में आएगा ना।
हाँ,
मतलब बात सारी आती, बात सारी है, क्योंकि अब हम अब मैं जब फर्स्ट टाइम गया था, जब मैं फर्स्ट टाइम बाबा से मिला, उससे पहले मैंने विश्वास नहीं किया था।
ये क्या करते हैं समझ में आता है।
जब मैं पहली बार बाबा से मिला तो मैंने ज्ञान से ही पहचाना कि, और उनके आने से, उनके बोलने से, उनके आवाज परिवर्तन से, मतलब वो सारा जो पहचानने का पहले दिन का जो परमात्मा से मिलने वाला था वो था जब मेरे को नशा चढ़ा कि वाक्य में भगवान आ गया है। इससे पहले तो मैंने ना तो कोर्स को समझा था और ना ही मुरलियों को समझा था। मैं मुरलियों में भी यही समझता था कि
ये भाई जी, झटका लगना या आवाज चेंज होना, इससे ये नहीं समझ में आता कि परमात्मा है, ऐसा नहीं, तो उसके ज्ञान के आधार से समझ में आता है परमात्मा है।
वो आपकी सारी बात ठीक है, मतलब ये भी सारी बातें थी कि आत्मा का शरीर से निकलना, परमात्मा का शरीर में आना, क्योंकि मैंने ये पहले से देखा हुआ था कि आत्माएं कैसे निकलती हैं, कैसे आती हैं, वो मेरे लिए अनुभव मेरा था। और दूसरी बात जो उन्होंने बोला बाद में, ये सारी बातें मिलाकर के निर्णय हुआ ना फर्स्ट टाइम, कि ये तो है नहीं कि मैं जाते उसको स्वीकार कर लिया, क्योंकि आप मैं तो मान ही नहीं रहा था कि भगवान आके पढ़ाते होंगे, तो क्योंकि मेरे को स्वीकार विश्वास ही नहीं था। तो इसके बाद जब देखा कि जो बातें अब बाबा बतला रहे हैं ये दादी को भी मालूम नहीं है, दादी को भी मालूम नहीं है, तो समझ में आया कि ये दादी तो बता ही नहीं रही और कोई और आत्मा बता रही है। और लास्ट में जब देखा कि दादी जो है ना, तब तक यही रहा कि कोई और आत्मा बता रही है, लास्ट में जब देखा कि दादी उठे, मतलब दादी वापस आई, तो उनके शरीर पर कोई थकावट नहीं थी। और ज्ञान की बातों का मनन किया तो समझ में आया कि परमात्मा ही आकर पढ़ा रहा है। इससे पहले मैंने ये कभी स्वीकार नहीं किया था कि भगवान आके पढ़ाता होगा। तब तक यही था कि कोई ना कोई बाबा, कोई ना कोई माताजी इनकी होंगी जो ज्ञान की बातें लिखकर भेज देती। तुम जानते हो जो सभी आत्माएं हैं सबका बाप आया हुआ है। ये निश्चय सारा दिन बुद्धि में रहे कि बेहद का बाप हमको पढ़ाते हैं। वो हमारा बाप टीचर गुरु है, उनको रचता भी कहते हैं। ये भी समझना पड़े, आत्माओं को रचते नहीं है, समझते हैं मैं बीज रूप हूं। इस मनुष्य सृष्टि रूप झाड़ का नॉलेज तुमको सुनाते हैं, सिवाय बीज के ये नॉलेज कोई दे ना सके।
कौन दे ये नॉलेज? कोई भी नहीं दे सकता। ऐसे नहीं कहेंगे कि झाड़ को उसने रचा। बाबा कहते मैंने झाड़ को नहीं रचा। कहते हैं बच्चे ये तो अनादि है, और तीनों चीजें अनादि हैं, हम जान चुके हैं, समय, आत्मा और प्रकृति, ये तीनों अनादि हैं। तो हम ये ड्रामा तीनों से मिल करके बना है, तो ये ड्रामा भी अनादि है। नहीं तो मैं तिथ तारीख सब बताऊं, ना मैंने तुम आत्माओं को बनाया है, ना मैंने प्रकृति को बनाया है, ना मैंने समय को बनाया है। और इसके साथ हमने एक तर्क वहां देखा था उस वीडियो के अंदर, यदि परमात्मा समय को बना दे तो समय का भी आरंभ हो जाएगा, समय का आरंभ हो जाएगा तो समय का अंत भी हो जाएगा, फिर समय सत्य नहीं रहेगा। परमात्मा यदि प्रकृति को बना दे तो प्रकृति का भी आरंभ और अंत हो जाएगा, तो प्रकृति भी सत्य नहीं रहेगी। और यदि परमात्मा आत्माओं को बना दे तो आत्माओं का भी आनंद हो जाएगा, आत्मा भी सत्य नहीं रहेगी। तो फिर परमात्मा का भी बनना और परमात्मा का भी अंत होना निश्चित हो जाएगा, क्योंकि परमात्मा स्वयं भी एक आत्मा है। तो फिर बनाने वाला कोई और होगा, फिर वो परमात्मा नहीं हो सकता। जो परमात्मा है वो इटर्नल है, वो अनादि और अनंत है, शाश्वत है। तो परमात्मा अकेला अनादि और अनंत शाश्वत है, ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि कुछ कुछ ना होने से कुछ भी नहीं बनाया जा सकता। ऐसे जादू मंत्र से पानी नहीं बनाया जा सकता। कोई भी जो चीजें हम संसार में देख रहे हैं वो पहले थी, हैं और रहेंगी। तो इस बात के लिए बाबा ने स्पष्ट कर दिया, जैसे मैं अनादि हूं, अकेला मैं अनादि नहीं, सब आत्माएं भी अनादि, प्रकृति भी अनादि, समय भी अनादि, तो ये ड्रामा भी अनादि है। तो अंडा और मुर्गी वाला जो प्रश्न है वो खत्म हो जाता है कि हम अंडा भी हमेशा था और मुर्गी भी हमेशा थी। कभी ऐसा नहीं था कि अंडा नहीं था तो मुर्गी नहीं थी, दोनों थे। ये बात हमें बहुत अच्छी तरह से याद रखनी है। ये पहली बात
एक ही एक ही मुर्गी और एक ही अंडा है कि ऐसे मुर्गा बहुत है?
नहीं, सभी जितनी भी मुर्गियां हैं उतनी मुर्गियां भी थी और उतने अंडे भी थे। बस समय के अनुसार हर एक का पार्ट अपना अपना है, क्योंकि क्रिया और प्रतिक्रिया दोनों एक साथ है। बाबा ने कितनी लाइन क्लियर एक ही लाइन में कर दिया, बच्चे जो कर्म आप कर रहे हो वो पिछला बराबर कर रहे हो, अगला बना रहे हो।
एक ही टाइम में दोनों हो रहा है,
ये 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 तो बात हो गई। मैं वो बोलने का मतलब ये था, जैसे पृथ्वी पे ये जो खेल चालू है, ऐसा फिर और कहीं पे खेल चालू है क्या, ऐसा बोल रहा हूँ।
कहीं भी नहीं, और कहीं भी नहीं खेल चालू होता। ये बड़ा क्लियर समझना है कि हर ये एक ही एक्ट, एक ही प्रश्न, एक ही लाइन में बाबा ने जवाब दिया कि जो भी कर्म आप कर रहे हो, पिछला बराबर कर रहे हो, अगला बना रहे हो। हर एक्ट तीनों कालों का परिचायक है। मतलब जिस टाइम जो कर्म कर रहे हो ये याद रखो, वर्तमान में मैं जो भी कर रहा हूं वो मैंने पिछला बराबर किया और अगले कल्प के लिए बना दिया। जिसको बनी बनाई बन रही, अब कुछ बननी नहीं, क्योंकि दोनों एक साथ है, एक नहीं है।
भाई जी, प्रकृति के साथ बाबा का तो कोई संबंध नहीं है, बाबा तो शरीर नहीं होना, तो समय के साथ कैसा संबंध है?
हाँ जी, समय के साथ परमात्मा आत्मा का संबंध है क्या?
नहीं है,
आत्मा का समय के साथ कोई संबंध नहीं।
नहीं है।
यही दुनिया वाले आज तक नहीं समझ पाए थे। ये बात बाबा ने वंडरफुल एकदम समझाई। ये समझ में आ गया होता ना तो उनको बहुत कुछ समझ में आ जाता। इस बात ने मेरे ड्रामा के राज को एकदम क्लियर किया। बाबा ने एक दिन मुरली में कहा, ड्रामा टाइम की बेल्ट पर चलता है,
जी
ड्रामा समय की बेल्ट पर चलता है। बिना समय के कोई ड्रामा नहीं होता, चाहे वो तीन घंटे का ड्रामा हो, चाहे एक घंटे का ड्रामा हो, चाहे दस घंटे का ड्रामा हो, समय तो चाहिए ना।
जी।
और बाकियों में जितने भी सत्यार्थ प्रकाश को पढ़ा या शास्त्रों को पढ़ा, उनमें कहीं समय को नहीं लिया गया। उन्होंने लिया प्रकृति और पुरुष का खेल है बस। यदि तीन लिए तो यहां भी हमारे पास बहुत सारे भाई बहन अभी तक भी वही करते आ रहे हैं, आत्मा, परमात्मा और प्रकृति, इन तीन का खेल है। उनको ये मुरली पता नहीं, समझ में नहीं आई, उन्होंने इस लाइन को सुना नहीं, जिसके कारण हमारे भाई बहन भी, ब्रह्मा कुमार भाई बहनें भी वही तीन लिए जा रहे हैं, आत्मा, परमात्मा और प्रकृति, क्योंकि दुनिया में समय को नहीं लिया।
वो टी, वो टीवी वाले सीरियल ने तो मैं समय हूँ ऐसा बताया ना।
वो वो महाभारत के अंदर बताया था, परंतु समय को तो तो मैं वो ये भी मेरे भाग्य की बात है कि वो मुझे सीन याद रहा और जिसके कारण मुझे ये समझना आसान हुआ कि जिसमें देखो कि उसको भी टच किया, मतलब ये भी हम देखो ना, क्योंकि जो कुछ हमने देखा हुआ होता है वो हमें कैसे हेल्प करता है। समय कहता है जब ये नहीं थे तब भी मैं था, और जब ये नहीं रहेंगे तब भी मैं रहूंगा। ये लाइन मेरे को बहुत अच्छी लगती रही और उस लाइन के बाद ये बाबा का ज्ञान मिला।
बताया
हाँ, बाबा का ज्ञान ने जो है उसको और क्लियर कर दिया कि समय भी है। और अभी तक मैंने जितना देखा है, कोई भी जो भी सृष्टि के ड्रामा बनी बनाए, जितने भी वीडियोस बना रहे हैं, किसी ने अभी तक समय को नहीं लिया, किसी ने भी समय को नहीं लिया, क्योंकि ये तीन सत्य भी हमा, हमारे द्वारा बाबा ने दे, देना होगा, समझाना होगा। तो ये तीन सत्य भी हमारी वीडियो में मिलते हैं और कोई तीन सत्यों को नहीं लेता, वो तीन सत्य लेते हैं।
शांति भाई जी।
ओम शांति।
भाई जी, स्पेस में तो कोई टाइम है ही नहीं, और वैसे ये टाइम जो है ये तो मैन मेड है, इसमें तो फिर टाइम का थोड़ा सा कैसे सिग्निफिकेंस आएगा इसके अंदर?
किसमें समय नहीं है, कहां समय नहीं है?
ये ये घड़ी वाला टाइम क्या है?
ये तो जनवरी फरवरी ये डेट ये टाइम ये सब तो मम्मी ने बनाया है ना, मनुष्य ने बनाया है।
हाँ, ये आपने बनाया है, ये आपने जो झूठा समय बनाया है वो आपने बनाया है, परंतु सच्चा स, स,
स्पेस में तो टाइम है नहीं। आज तक मैं तो, तो बाबा के हिसाब से समय की क्या, समय क्या किस, किस तरह से बोलना चाह रहे हैं बाबा?
हाँ, ध्यान से समझो। जब मैंने ये क्वेश्चन बनाया था वहां पर भी आंसर दिया था, उसमें भी बताया था समय सत्य है, परंतु समय के असत्य को भी समझना है। तो वहां समय के असत्य को भी समझाया था। दुनिया में जितने भी हमारे समय की इकाइयां हैं, चाहे वो एक सेकंड है, वो एक सेकंड शुरू हुआ और खत्म हो गया, ये झूठ है। एक मिनट शुरू हुआ खत्म हो गया, ये झूठ है, क्योंकि सत्य की कसौटी में इकाई नहीं जाती। एक घंटा है वो शुरू हुआ खत्म हो गया, छह महीने का कोर्स करने के लिए गए, छह महीने का कोर्स भी खत्म हो गया, साल भी खत्म हो गया, दस साल भी खत्म हो गए, युग भी खत्म हो गया, कल्प भी खत्म हो गया। तो जो खत्म हो गया वो झूठ है।
भाई जी समय रिपीट नहीं होता ना, समय रिपीट नहीं होता ना, गया तो गया, गया वो वो हुबहू में नहीं आएगा ना, फिर समय तो हुबहू में नहीं आएगा, समय गया तो गया, फिर अगले कल्प में ही समय आएगा।
नहीं, नेवर, बिल्कुल
तो समय गया तो गया है समय।
नहीं मेरे भाई, आपके लिए नहीं भाई जी। फिर आप डेफि आप जो है ना हद में चले गए, बेहद में आओ। मैंने जो ये क्वेश्चन आंसर बनाया था, जो ये बड़ा क्लियर समझना है, समय सत्य है, उसका आरंभ और अंत नहीं, उसका आरंभ भी नहीं और अंत भी नहीं, कब से चला आ रहा है और कब तक चलता रहेगा, ये समय सत्य है। परंतु समय की इकाई वो झूठ है। मैंने बात बड़ा क्लियर इस बात को, बाबा का क्लियरिटी इतनी आई है कि जो मतलब समय की चाहे कितनी बड़ी इकाई है वो झूठ है, वो खत्म हो जाएगा, परंतु समय चलता रहेगा।
गिनती हो गई ना, समय इकाई तो गिनती।
लाइन
समय अपनी बेल्ट पर चलता है, ये क्या है भाई जी? बेल्ट मतलब?
समय की बेल्ट का मतलब समझने के लिए आपको मैं मारुति कंपनी लेके चलता हूं। मारुति कंपनी के अंदर क्या होता है कि एक बेल्ट चलती है, बाबा ने कंपनी का ही नाम लिया था, वहां एक बेल्ट चलती है, उस बेल्ट पर एक व्यक्ति कोई भी चीज उठा के रख देता है, बस उसका काम इतना है कि उसने एक चीज उठा के रख देनी है, अगले के पास वो पहुंचेगा, उसने कोई नट लगा देना है, अगले ने कुछ और जोड़ देना है, अगले ने कुछ और जोड़ देना है, वो इस प्रकार से चलती रहती है और वो चलते चलते आखिर में पूरी कार बन के उतर जाती है। बात समझ में आई?
और किसी भाई ने अगर वो कोई पॉइंट की कमी छोड़ दी ना तो लास्ट में चेक होगा, बीच में कहीं नहीं चेक होता।
हाँ, मतलब कहने का मतलब यह है कि वो वो हाँ मैं वही बता, खैर वो तो हाँ जी
मेरा देखा हुआ भाई जी था मारुति कंपनी ना, मारुति कंपनी में देखा था, वो मिस्त्री वो जो टेक्नीशियन होता ना वो भागता नहीं है उसके, जो उसके चला गया वो चला गया, वो दूसरा आने वाला ना उसका ध्यान करेगा फिर वो।
हाँ, दूसरा आगे वाले आगे फिर चेक करने वाले खड़े हैं, जो इनकम्प्लीट है उसको वो हटा देगा।
लास्ट में ना उसको ड्यूटी के बाद में उसको बुलाएंगे, आपने ये कमी क्यों रखी यहाँ पर।
हाँ, उसका उसको हटा के हटा देगा और उसको पूछा जाएगा कि नोटिस शो किया जाएगा, क्या बोलते शो कॉज नोटिस दिया जाएगा कि तुमने ये लापरवाही क्यों की। पर उसको अपने
ये समय की बेल्ट है, इस पर कल्प ना कितने कल्प से निकल गए, कितने निकल गए ना, समय के बेल्ट पर चल रहे सब।
हाँ वो चलती रहेगी। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब ये बाबा ने बड़े तरीका, बाबा ने कंपनी का नाम लिया। जैसे कंपनियों में कोई भी चीज बनती है तो बेल्ट पर चलती रहती है, ऐसे ये ड्रामा भी समय की बेल्ट, मतलब बाबा ने क्या क्लियरिटी दी है, वंडरफुल।
बाबा को कहाँ से पता चल गया?
<laughs> पता नहीं वो कंपनियों में भी जाके देखता है, ठीक है नहीं, मतलब बहुत वंडरफुल, मतलब बाबा की पढ़ाई जो है ना बड़ी वंडरफुल है।
बीच में वो तो ड्रामा ही था।
बहुत याद रखना है, समय सत्य है परंतु समय की इकाई झूठ है। प्रकृति के पांचों तत्व सत्य हैं, विज्ञान के एक सौ अठारह एलिमेंट सत्य हैं, परंतु जब दो एक से ज्यादा एलिमेंट मिलकर कुछ भी बनता है वो असत्य है। पानी हमेशा रहेगा, पानी से मिलकर कुछ बना वो नष्ट हो जाएगा, वो झूठ है। इसीलिए वहां पर एक्सप्लेन किया कि पांचों तत्व से बना हुआ ये शरीर क्या है, झूठ है। जिसके लिए साइंस का हमने एग्जांपल लिया कि पीतल है ना, पीतल में तांबा मिलाया जाता है, लीड मिलाया जाता है, कॉपर मिलाया सॉरी टिन मिलाया जाता है। तीन जब धातुएं मिलाई जाती हैं तो पीतल बनता है। इसलिए साइंस में कहा जाता है पीतल झूठ है, तांबा सत्य है, टिन सत्य है, लीड सत्य है, पीतल झूठ है, क्योंकि वो तीनों से मिल करके बनाए। जैसे हमने पीतल में से टिन निकाल लिया वो पीतल नहीं रहेगा, पीतल में से लीड निकाल लिया पीतल नहीं रहेगा, पीतल में से तांबा निकाल लिया तो पीतल नहीं रहेगा, क्योंकि पीतल तो बना है, वो झूठ है। परंतु टिन हमेशा रहेगा, लीड हमेशा रहेगा, कॉपर हमेशा रहेगा, वो कभी ना, उसका रूप बदल जाएगा परंतु वो रहेगा, चाहे कहीं भी रहे। पानी हमेशा रहेगा, परंतु पानी को हमने जला दिया, वो सूख गया, हमारे यहां से स्टीम बन के चला गया, परंतु वो पानी रहेगा, चाहे वो कहीं जाकर के ठंडा होगा तो फिर पानी बन जाएगा। ये कभी नष्ट नहीं होगा। पांचों तत्व कभी नष्ट नहीं होते, पांचों तत्व कभी बनाए नहीं जा सकते। कोई भी पानी को नहीं बना सकता, दुनिया में कोई तरीका नहीं है कि कोई पानी बना के दिखाए। और इसी प्रकार से हमें बहुत अच्छी तरह से उसके अंदर समझा, सच और झूठ को समझे बिना हम सही फैसला नहीं कर सकते। इस वीडियो को बड़ा कमाल का वीडियो है, बेस है,
भाई जी ये पानी भी तो एच टू ओ से बना है ना, पानी बना
नहीं बना, कोई नहीं बना आज तक, कोई साइंटिस्ट एच टू ओ को मिला के पानी नहीं बना सका। पानी को ऐसे एच टू ओ बना दिया, पानी नहीं बना सकते आप।
सिखा, सिखाया तो यही जाता है कि पानी बना है, एच टू ओ से पानी बना है, ऐसा बताते हैं ना।
नहीं, मैं, मैं आपकी बात समझ रहा हूं। उसका मतलब क्या है कि पानी में ये दो चीजें हैं। जब हम पानी को अपना मशीन के द्वारा, बिजली के करंट के द्वारा बाई और उनके तोड़ते हैं उसको, तो उसका पानी का एच टू ओ ऑक्सीजन बन जाता है और हाइड्रोजन, दो ही चीजें बन जाती हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बन जाता है।
तो फिर वो दोनों से दोनों से मिला के तो पानी बना है ना, ऐसा बोलने का मतलब कि
परंतु परंतु ध्यान दीजिए भाई जी, बात यही मैं बता रहा हूं कि आज तक कोई भी साइंटिस्ट हाइड्रोजन का सिलेंडर लेकर, ऑक्सीजन का सिलेंडर लेकर पानी नहीं बना सकता। ये भी तो, ये भी तो राज समझना है ना। हमने पानी को तोड़ा, पानी को तोड़ने से हमें दो चीजें मिली, परंतु दोनों चीजों को मिलाकर हम पानी नहीं बना सकते।
सत्तर परसेंट पानी है दुनिया में, तो इसके लिए सत्तर परसेंट इतनी गैसेस चाहिए होंगी तभी पानी बनेगा समुद्र के।
परंतु कहने वाला कुछ भी, क्योंकि यदि बन जाए ना तो फिर पानी झूठ हो जाएगा। पानी बन गया तो पानी सत्य की कैटेगरी से बाहर आ जाएगा, वो नाशवान हो जाएगा, विनाशी हो जाएगा।
इसका मतलब पा, इसका मतलब पानी सेपरेट है और उसमें से अलग निकल सकते पर जुड़ नहीं सकते।
हाँ, <laughs> ये बड़ी डीप थ्योरी है। सत्य की डेफिनेशन को हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है, क्योंकि यदि आप ये मंथन नहीं करें तो ना आपको समझ में आए, ना मुझे समझ में आए, ना फिर आप किसी और को समझा सके, क्योंकि ये मंथन करे एक भी बात।
बाकी तत्वों के भी ऐसी बात होगी भाई जी, फिर जैसे पानी की बात ऐसी है तो हवा की बात वैसी होगी, अग्नि की बात ऐसी होगी।
हाँ जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल, हर एक के लिए, क्योंकि उस क्वेश्चन में यही बात समझाई है कि जो चीज एक से दो चीजें मिलकर के बनी वो झूठ हो जाएगी। इसीलिए तो शरीर को झूठी काया, झूठी माया, झूठा संसार कहा जाता है। जो कुछ भी हम देखते हैं वो एक से अधिक तत्वों से मिलकर के बना है।
और जैसे उसमें से एक तत्व हटा वो खराब हो जाएगा। जैसे प्लास्टर में से कोई ना कोई केमिकल निकल जाता है तो गिरना शुरू कर देता है। ऐसे हर चीज अपने समय के अनुसार क्यों डिग्रेड हो रही है कि उसमें से कोई ना कोई चीज अलग हो रही है किसी ना किसी कारण से। तो इसी कारण वो क्या होती है, हर चीज क्या होती है, नष्ट होती हुई हर एक की लाइफ बन जाती है कि इतने टाइम के बाद लगभग वो खराब हो ही जाएगी। तो इसलिए वो विनाशी है। जो कुछ भी हम देख रहे हैं वो एक से अधिक एलिमेंट से मिलकर बना है, इसलिए उसे नष्ट होना ही होना है। ओके, ओम शांति। सारे झूठ में चले जाएंगे। तो इसलिए परमात्मा कहते मैंने तुम्हें भी नहीं बनाया, संसार को भी नहीं बनाया, और स्वयं का स्वयंभू मैं हूं, आप स्वयं के स्वयंभू हो। हर एक एलिमेंट अपना ही बनाने वाला है और जो बनाते हैं वो नष्ट हो जाता है। यदि कोई और बनाता है जिसको, उसने नष्ट होना ही होना है। जो बना वो अंत होगा, जिसका आदि है, जिसका अंत है, वो झूठ है। यही डेफिनेशन को क्लियर करने के लिए वहां पर दिया है। बाप को ज्ञान का सागर कहा जाता है। जानी जाननहार अर्थात झाड़ के आदि मध्य अंत को जानने वाला। जानी जाननहार का मतलब भी क्या है? आदि मध्य अंत को जानते हैं। बाकी बाप ही मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, ज्ञान का सागर है, उनमें ही सारी नॉलेज है। वही आकर बच्चों को पढ़ाते हैं। सब मनुष्य कहते हैं पीस कैसे हो, तुम अभी कहेंगे कि पीस तो शांति का सागर ही स्थापन करेंगे और कोई शांति संसार में स्थापन कर नहीं सकता। वे शांति, सुख और ज्ञान का सागर है। कौन सा ज्ञान है उनके पास? सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान। और वो ज्ञान जिसको वो खुद भी चेंज करना चाहे तो चेंज नहीं कर सकता। कितने कमाल की बात है, उसको सारा ज्ञान मालूम है, वो तो उसके पास इतनी ताकत नहीं है कि वो उसको चेंज कर सके। उसको अपना रोल मालूम है, वो अपने रोल को प्ले करता है, अपने रोल में भी चेंज करना चाहे तो नहीं कर सकता। भले कहे जो सर्वशक्ति, वो भी बंधा हुआ।
वो भी बंधा हुआ है, वो भी बंधा हुआ है।
एक लाइन में उसने अपने सारे राज को हमारे सामने खोल के रख दिया कि मैं भी तुम्हारी तरह बंधा हुआ हूं, मैं भी अपने पार्ट में कोई चेंज नहीं कर सकता, जो ड्रामा में मैंने किसी कल्प में नहीं किया कभी नहीं कर सकता, मैं किसी मुर्दे को जिंदा नहीं कर सकता, किसी की नौकरी नहीं लगा सकता, मेरा संसारिक काम करने का नियम ही नहीं है।
वो लोग ज्ञान तो शास्त्रों को अभी समझते हैं, वो समझते हैं शास्त्रों में कितना ज्ञान लिखा हुआ है, ऐसी ऐसी बातें लिखी हुई है जो हमने कभी सोची नहीं थी, क्योंकि हमने नहीं सोची थी, उन्होंने सोची थी, उन्होंने लिख दिया, तभी तो वो थे, उन्होंने लिख दिया। तो ऐसे तो शास्त्र सुनाने वाले ढेर हैं। ये बेहद का बाप खुद ही आकर परिचय देते हैं और सृष्टि के आदि मध्य अंत की नॉलेज भी देते हैं। ये भी समझते हैं कि उनके आने से ही पीस स्थापन हो सकती है। जब शिव बाबा आएंगे तो शांति की स्थापना होगी। ये भी कोई नहीं जानते कि शांति धाम में सब शांति में थे। वो कहते रहते हैं यहाँ पीस कैसे हो, यहाँ थी जरूर पीस चाहिए राम राज्य वाली। राम राज्य कब था ये किसी को भी मालूम नहीं है। बाप जानते हैं कितनी ढेर आत्माएं हैं, मैं इन सब का बाप हूं। ऐसे और कोई कह नहीं सकते। जो भी सब आत्माएं हैं सब इस समय यहाँ हैं। पहले शांति धाम में थी, फिर सुख धाम में आई, फिर सुख धाम से दुख धाम में आई है। सुख सुख दुख का ये खेल कैसा बना हुआ है ये कोई नहीं जानते। ऐसे ही सिर्फ कह देते हैं कि आवागमन का खेल है। तो अब तुम बच्चों की बुद्धि में है कि वे हम सब आत्माओं का बाप है। वो हमें नॉलेज सुना रहे हैं। वे आकर स्वर्ग का राज्य स्थापन करते हैं, हमको पढ़ाते हैं, कहते हैं बच्चे तुम ही देवता थे, तुम ही देवता थे। ऐसे तो और कोई कहेंगे नहीं, ऐसे तो और कोई कहेंगे नहीं। सभी आत्माओं का बाप तुमको पढ़ाते हैं। कितना बेहद का बड़ा नाटक है, कितना बेहद का बड़ा नाटक है। वे लाखों वर्ष कह देते हैं, तुम कहेंगे ये पांच हजार वर्ष का खेल है, ये पांच हजार वर्ष का खेल है। अभी तुम जान गए हो शांति दो प्रकार की है, एक है शांति धाम की, दूसरी है सुख धाम की। ये तुम बच्चों की बुद्धि में है कि सभी आत्माओं का बाप हमको पढ़ाते, सभी आत्माओं का बाप हमको पढ़ाते हैं। ये तो कोई शास्त्रों में भी नहीं है, दुनिया की किसी किताब।
ओम शांति भाई जी, बाबा ने दो टाइप की शांति क्यों बोला इसमें?
हम शांति
शांति धाम के सुख दो टाइप्स की क्यों बोला? शांति तो एक ही होगी ना।
भाई ये ये अजीब प्रश्न खड़ा कर दिया। शांति भी दो प्रकार की होती है और बाबा दो प्रकार की बोल देता है, तो क्या है? सुख धाम की शांति अलग होती है, परम धाम की शांति अलग होती है।
आज तो बोल रहा है बाबा।
बाबा तो बोल रहा है परंतु हमारे खोपड़ी में तो नहीं बैठी ना।
सुखधाम की शांति में
परम धाम में तो साइलेंस होता है।
हमें सुख है, वहां पर शरीर के साथ शांति मिल रही है। परम धाम की शांति डेड साइलेंट। वहां यहाँ पर हमें शरीर के साथ यानी कोई दुख नहीं, वो शांति है, मतलब हमें दुख नहीं।
थोड़ा मैं एग्री हूँ बहन जी के सवाल मैं मैं भी
एग्री हो गए, ठीक है। परम धाम में जो शांति होती है वहां संकल्प ही नहीं होता। जो शांति है, रियल शांति है, वो परम धाम की शांति है, जहां हमारे पास संकल्प नहीं होता। जहां हम जैसे हमारे जो थॉट होते हैं वो हमारे नॉर्मल आज के कलयुग के समय के हिसाब से सामान्य व्यक्ति के दस से पंद्रह एक मिनट के अंदर संकल्प चलते हैं, तो आज डॉक्टर कहते हैं सामान्य है। और जब इससे ज्यादा संकल्प चलना शुरू करते हैं तो उसको टेंशन कहते हैं। और जब पैंतीस से ज्यादा हो जाते हैं तो उसके पागल होने के चांस है, और पचास तक पहुंच गया तो उसे कोई वापस ला नहीं सकता।
खाली संकल्प से ही पागल हो सकता है,
और क्या संकल्प ही तो हैं।
चलते रहने
यदि यदि पचास तक पहुंच गया,
तो डिप्रेशन डिप्रेशन जो है वो ये पागल वाला ही रूप है या क्या है?
हाँ डिप्रेशन पागल वाला ही रूप है, परंतु अभी उसके संकल्प पंद्रह से ज्यादा हो गए तो टेंशन, पंद्रह से ज्यादा हो गए तो उसको क्या है, टेंशन।
डिप्रेशन कह दो,
संकल्प
डिप्रेशन नहीं,
फिर फिर भी नहीं डिप्रेशन, फिर नहीं फिर भी नहीं कहेंगे।
ज्यादा तो होता ही है,
डिप्रेशन तो हो जाएगा, परंतु डिप्रेशन और टेंशन दोनों दोनों एक दूसरे के साथ है।
अलग
टेंशन में उत्तेजना ज्यादा हो जाती है, डिप्रेशन टेंशन बन जाता है, ठीक है नहीं। तो बात हमें समझना है कि थॉट, रात को डिप्रेशन का मतलब रात को नींद नहीं आ रही है, क्यों नहीं आ रही है? उसके थॉट चल रहे हैं, थॉट की स्पीड ज्यादा है तभी उसको नींद नहीं आ रही है।
नींद नहीं आ रही।
और जब किसी के भी डॉक्टर देखता है कि पंद्रह से ऊपर हो गए हैं तो पहले कोशिश करते हैं कि इसको नींद की गोली दे दी जाए, और नींद की गोली असर नहीं कर रही है तो उसको इंजेक्शन लगा दिया जाए कि इसको सुलाना ही इसका इलाज है और इसका कोई इलाज नहीं है, चाहे टेंशन कहो चाहे डिप्रेशन कहो, मतलब पंद्रह से ऊपर होते हैं। अब जैसे हमारे दस से नीचे आएंगे, जैसे हमारे
भाई जी।
ध्यान से, जैसे ही हमारे विचार एक मिनट में दस से नीचे आएंगे हम रिलैक्स फील करेंगे ना। जितना हमारे थॉट नीचे चलते जाएंगे उतना हम रिलैक्स महसूस करेंगे, परंतु जीरो नहीं हो सकते। जीरो वाली शांति तो परम धाम में है, यहां वाली शांति क्या है? रिलैक्स वाली शांति है। यहां की शांति में जैसे दादी जानकी का चार पांच चार पांच तक चली जाते थे थॉट, बोला एक मिनट में सिर्फ चार या पांच थॉट आए।
संकल्प होते हैं ना,
हाँ जी,
सुख धाम की शांति में पॉजिटिव संकल्प होते हैं, इसलिए वो ज्यादा नहीं चलते वहां पर।
हाँ, वो कम चलते। बोला हमारे जितने नेगेटिव या वेस्ट थॉट होंगे उनकी स्पीड फास्ट होती है। मैं वही आपको समझाया कि हम जितना जितना दस से नौ पर आए तो हमें रिलैक्स महसूस होगा, और नौ से आठ पर आए तो और रिलैक्स महसूस होगा, आठ से सात पर आए तो और रिलैक्स महसूस होगा। तो सतयुग में नेगेटिव थॉट होते ही नहीं, वेस्ट थॉट होते ही नहीं, और वहां हमारे थॉट बहुत स्लो, जो करना है वही संकल्प आएगा, जो बोलना है वही संकल्प आएगा। बाबा कहते हैं मेरे को केवल जिस सेकंड वही संकल्प आता है जो मुझे बोलना है, इससे बीच में मैं सोचता नहीं। अब जैसे मैं मुरली आपको सुना रहा हूं, मैं इसको कई बार नोट करता हूं, कितनी बार, कि मैं सोच तो कुछ और रहा हूं, सुना मुरली रहा हूं। मतलब मेरे संकल्प अपने चल रहे होते हैं, कुछ और भी संकल्प चल रहे होते हैं। तो अब ये संकल्प जब मेरे अंदर चल रहे हैं, इसका मतलब मैं टेंशन में हूं। लाइन समझिए, कौन से थॉट है ऐसे जो मेरे को मुरली के टाइम पर आकर के रोक रहे हैं, और जितने टाइम मैं और दूसरे संकल्प कर रहा हूं, मैं मुरली पढ़कर आपको सुना रहा हूं, पर तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि मैं तो कुछ और सोच रहा हूं, मेरे मेरे दिमाग को किसी और ने एंगेज कर रखा है।
नहीं है।
अब सोचिए कि एक साथ डबल संकल्प चल रहे हैं तो टेंशन है ना, शांति नहीं है ना। और जब मैं एकदम शांत हूं तो केवल मुरली पर कंसंट्रेशन होता है और मुरली पर एक्सप्लेनेशन होती है, और बार बार हर एक बात को समझ रहे होते हैं और समझा रहे होते हैं। नहीं तो एकदम ट्रेन चल रही है फटाफट फटाफट, दस मिनट में मुरली पूरी। तो बोले यही होता है, मतलब ये अंतर सारा समझ सकते हैं हम, हर एक के लिए है, सबके लिए है, सब समझ सकते हैं, क्योंकि शांति, सुख धाम की शांति, हमारे पॉजिटिव थॉट इतने स्लो होते हैं, बहुत आराम से। इसलिए बाबा कहते हैं अभी आप पॉजिटिव थॉट करो तो आपके थॉट स्लो हो जाएंगे और आपको रिलैक्स मिलेगा। मतलब यही मम्मा की एक विशेषता थी, मम्मा को कभी थकावट नहीं होती थी, कभी भी। क्यों नहीं होती थी? क्योंकि मम्मा भी अपने आप को इसी पर एक्सपर्ट किया था कि जो सोचना है ना वो बाबा की श्रीमत पर ही सोचना है, वरना कुछ और सोचना नहीं। जो कह दिया उसको कह दिया, अब अपनी बुद्धि नहीं चलानी। बाबा ने जो कह दिया है मुझे वो करना है, अब अपने मैंने बुद्धि नहीं चलानी कि पता नहीं बाबा कह तो रहा है, ठीक है कि नहीं है, ऐसे करूं कि नहीं करूं। हम अपनी बुद्धि चलाते हैं, बाबा ने तो कहा है, हम अपनी बुद्धि चला करके डबल कर देते हैं, एक थॉट को डबल कर देते हैं। बाबा ने कहा हम कर दे, खत्म बात। जैसे बच्चे को कहा जाता है बच्चे करो, वो कर देता है, खत्म। तो इसी प्रकार से हमारे बाबा की श्रीमत पर थॉट चलते हैं तो हम तो अंतर समझ गए होंगे हम, सुखधाम की शांति और परम धाम की शांति में क्या अंतर है।
ये तो कोई शास्त्र में भी नहीं है, ये बातें किसी शास्त्र में नहीं है। बेहद का बाप है ना, सभी धर्म वाले उनको अल्लाह, गॉड, फादर, प्रभु आदि आदि कहते हैं। हर एक अपने अपने नाम से उनको कहते रहता है। उनकी पढ़ाई भी जरूर इतनी ऊंची होगी। ये सारा दिन अंदर में रहना चाहिए। बाप कहते हैं मैं तुमको नई बातें सुनाता हूं, नए किस्से, नए किस्म में से पढ़ाता हूं, नई बातें सुनाता हूं, नई किस्म से पढ़ाता हूं, तुम फिर औरों को पढ़ाते हो। भक्ति मार्ग में देवियों का भी बहुत मान है। वास्तव में ये ब्रह्मा भी बड़ी माँ है, ब्रह्मा भी बड़ी माँ है। इनकी शिव को, इनको शिव को तो सिर्फ पिता कहेंगे, ये हमारा बाप है और ब्रह्मा हमारी माँ है। मात पिता फिर उनको कहेंगे, मात पिता फिर किनको कहेंगे? शिव बाबा को, ब्रह्मा बाबा को। ठीक है। इस माता द्वारा बाप तुमको एडॉप्ट करते हैं, बच्चे बच्चे कहते रहते हैं। बाप कहते हैं मैं हर पांच हजार वर्ष के बाद तुमको ये नॉलेज सुनाता हूं, ये चक्र भी तुम्हारी बुद्धि में है, तुम एक एक अक्षर नया सुनते हो। ज्ञान सागर बाप की है रूहानी नॉलेज। रूह बाप ही ज्ञान का सागर है। आत्मा कहती है बाबा बच्चे भी सब बातें अच्छी रीति बुद्धि में धारण करते हैं, अंतर्मुख हो। ऐसे ऐसे जब विचार सागर मंथन करेंगे तब वे खुशी और नशा रहेगा। बड़ा टीचर तो है, बड़ा टीचर तो है शिव बाबा, वे फिर तुमको भी टीचर बनाते हैं। उनमें भी नंबरवार है, उनमें भी क्या है, नंबरवार हैं। बाबा जानते हैं ये बच्चा बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बाबा जानते हैं ये बच्चा बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सब खुश होते हैं, कहते हैं ऐसे बाबा के पास हमको भी जल्दी ले चलो। और जब कोई मुरली सुनाएगा उसको अच्छा लगेगा तो कहेगा भाई जिससे जो पढ़ाने वाला है तुम्हें उस बाबा के पास हमें भी ले चलो, जिसने तुमको ऐसा बनाया। बाबा बतलाते हैं मैं भी इनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूं, तुमको पढ़ाता हूं। कल्प कल्प हम कितना वारी इस भारत में आए होंगे, कितनी बारी आए होंगे? अनगिनत बार। कितनी बार फिर आएंगे? अनगिनत बार। उसको गिनती दे देंगे तो फिर हद हो जाएगी। अनगिनत माना बेहद बार आ चुके हैं और बेहद बार आएंगे, गिनती नहीं कर सकते, हद नहीं दे सकते उसको।
तुम ये नई बातें सुनकर वंडर खाते हो। बेहद का बाप हमको पढ़ाते हैं, उनके ही भक्ति मार्ग में कितने नाम हैं। कोई परमात्मा, राम, प्रभु, अल्लाह कहते हैं। एक ही टीचर के देखो कितने नाम रख दिए हैं। टीचर का तो तो एक ही नाम होता है, अनेक होते हैं क्या? उनके नाम अनेक होते हैं क्या? तो कोई खुदा, कोई गॉड, क्या क्या कह देते हैं। खुद समझते हैं मैं आया हूं बच्चों को पढ़ाने। जब पढ़कर देवता बनेंगे तो विनाश हो जाएगा। अब तो पुरानी दुनिया है, उनको नया कौन बनाएगा? अब इस पुरानी दुनिया को नया कौन बनाएगा? बाप कहते हैं मेरा ही पार्ट है भाई, मैं ही बनाऊंगा, मैं ही ड्रामा के वश हूं, मैं ड्रामा के वश हूं। ये भी बच्चे जानते हैं भक्ति का कितना विस्तार है, ये भी खेल है। आधा कल्प भक्ति को लगता है। अब फिर बाप आए हैं, हमको पढ़ाने वाला भी वही है, हम शांत वही शांति स्थापन करने वाला भी है। जब इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था तो शांति थी, यहाँ है अशांति। बाप है एक, आत्माएं कितनी ढेर है, कितना वंडरफुल खेल है। बाबा सब आत्माओं का बाप है, वही हमको पढ़ा रहे हैं। कितनी खुशी होनी चाहिए। तुम समझते हो गोप गोपियां तो हम ही हैं और गोपी वल्लभ बाप है। सिर्फ आत्मा को गोप गोपियां नहीं कहेंगे, सिर्फ आत्मा को हम गोप गोपियां नहीं कहेंगे। तो किसको कहेंगे गोप गोपियां? जब आत्मा शरीर धारण करती है तब उनको गोप गोपियां कहेंगे। पुरुष का शरीर लिया तो गोप और स्त्री का शरीर लिया तो गोपियां, नहीं तो आत्मा को क्या कहा जाता है संस्कृत में? गो। आत्मा को गो कहा जाता है। यहीं से उन्होंने गौ कह दिया और थोड़ा सा चेंज कर दिया। तो वास्तव में आत्मा को गो कहा जाता है और जब आत्मा शरीर में आती है तो उसे गोप गोपियां कहा जाता है। और गोप गोपियों का आपस में रिश्ता क्या होता है? भाई बहन, भाई बहन।
गोप गोपियां, गोप गोपियां कौन है?
जब आ हाँ जी,
गोप गोपियां, गोप तो वो नहीं जो पादरी
स्त्री पुरुष नहीं,
नहीं वो पोप होता है भाई, वो पोप होता है।
है, पोप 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 गोप।
गोप गोपियां जो कृष्ण के साथ रास करते थे,
अच्छा ये गोप गोपियां जो अच्छा वो उनके साथी।
हाँ, तो गोप गोपियां, बाबा कहते गोपी बल। बाबा यहाँ पर कई राज समझा रहा है, समीकरण में भाग रहा था परंतु आपने रोक दिया, ठीक है।
कोई बात नहीं, चलो।
तो गोप मतलब गोप गोपियां हम समझते थे कि कृष्ण के साथ जो रास करने वाले हैं वो हम उनके समझते, जैसे भी ना ये भी इनकी सखियां हैं, ठीक है, ऐसा जो दुनिया समझती है हम भी यही समझते थे। परंतु बाबा ने आके कहा कि गोपी वल्लभ कृष्ण नहीं कह सकते, गोप गोपियों का वल्लभ मैं हूं। वल्लभ माना बाप, वल्लभ माना बाप। वो कृष्ण को भगवान समझते हैं, परंतु कृष्ण के साथ रास करते हुए उनको सखा या सखी समझते हैं। तो बाबा हमें यहाँ समझाना चाह रहे हैं कि मैं तुम आत्माओं का बाप हूं। जब तुम गोप गोपियां मीन्स शरीर धारण करते हो तो तुम भाई बहन हो। तुम कौन हो? भाई बहन हो। गोपी वल्लभ शिव बाबा के बच्चे। गोपी वल्लभ, गोप गोपियां क्या हैं? गोपी वल्लभ शिव बाबा के बच्चे हैं। गोप गोपियां अक्षर ही मीठा है, गायन भी है, गाते भी हैं, मंत्र भी बोलते हैं ना, अच्युतम केशवम गोपी वल्लभम जानकी नाथम। यह महिमा भी इस समय की है, परंतु ना जानने के कारण सब बातें गुड़ गुड़ धानी कर दी हैं। इधर उधर की बातें मिलाकर, जिसे गुड़ धानी में गुड़ डाल दिया जाता है, सब बना दिया जाता है, खाओ। इन खंडों को जानते हैं सतयुग में किस,
वाला ना इसका समझाइए थोड़ा।
हाँ जी,
तब केस फॉर्म में ना ये श्लोक आता है, इसका थोड़ा सा समझाइए।
अच्युतम केशवम, हम सारे संसार के दुखों को दूर करने वाला केशव है, ठीक नहीं। गोपी बलभम मतलब हम सब गोप गोपियों का बाप है, क्योंकि वो उन्होंने कृष्ण के लिए कहा है, परंतु बाबा कहते वो मैं ही हूं। जानकी नाथम, सीताओं का नाथ, सब सीताओं का पति राम मैं हूं। ये मेरे लिए है, ना कि कृष्ण के लिए है।
हाँ,
मतलब ये जो सारा श्लोक, अब वो तो वो तो कृष्ण को कहेंगे, राम को कहेंगे, वो कहते सारे ही भगवान है ना।
के हिसाब से बोलते हैं वो तो कृष्ण भगवान मानते हैं।
अब इस मंत्र में सबका नाम आ जाता है, नारायण का भी नाम आ जाता है, ब्रह्मा का भी नाम, दूसरे भी आ जाते हैं पूरे श्लोक में। परंतु बात यह आती है कि वो सारे मैं हूं वो नहीं है। सतयुग में किसका राज्य था, कितना समय चला, ये नहीं जानते, क्योंकि कल्प की आयु लाखों वर्ष कह दी है, बिल्कुल ही घोर अंधियारे में है। अब बाप आकर तुमको सृष्टि चक्र की नॉलेज देते हैं, जिसको जानने से तुम त्रिकालदर्शी त्रिनेत्री बन जाते हो। ये पढ़ाई है। बाप खुद कहते हैं, मैं कल्प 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 के संगम युग पर आकर तुमको पुरुषोत्तम उत्तम आत्मा बनाता हूँ। नंबरवार तुम ही बनते हो, पढ़ाई में ही मर्तबा मिलता है। तुम जानते हो हमको बेहद का बाप पढ़ाते हैं, वो तो कह देते हैं परमात्मा नाम रूप से न्यारा है, ठिक्कर भीतर में है, क्या क्या कहते रहते हैं। देवियों को भी कितनी देवियों को भी कितनी भुजाएं दे दी हैं। रावण को दस शीश देते हैं, तो बच्चों की को दिल में आना चाहिए, बच्चों को दिल में आना चाहिए। सब आत्माओं का बाप हमको पढ़ाते हैं, पावन बनाते हैं, तो अंदर में कितनी खुशी होनी चाहिए। परंतु वे खुशी भी तब आएगी जब फिर औरों का कल्याण कर सबको खुश करेंगे। करो, रहम दिल बनो। ओहो बाबा हमको विश्व का महाराजा बना देते हो, बाबा हमको विश्व का महाराजा बना देते हो। राजा रानी प्रजा सब विश्व के मालिक बनेंगे ना। वहां वजीर होते नहीं, वहां वजीर होते नहीं। अब राजाएं नहीं है तो वजीर ही वजीर हैं। अभी तो प्रजा का प्रजा पर राज्य है। तो घड़ी घड़ी ये बुद्धि में आना चाहिए कि बेहद का बाप हमको न, हमको क्या पढ़ाते हैं। जो अच्छी रीति पढ़ेंगे वही पहले आएंगे और ऊंच पद पाएंगे। ये लक्ष्मी नारायण इतने साहूकार कैसे बने, क्या किया? भक्ति मार्ग में कोई बहुत साहूकार होते हैं तो समझा जाता है इसने ऐसे ऊंच कर्म किए हैं। ईश्वर अर्थ दान पुण्य भी करते हैं। समझते हैं इनकी एवज में हमको बहुत कुछ मिलेगा, तो दूसरे जन्म में साहूकार बन जाते हैं। परंतु वे कह देते हैं इनडायरेक्ट, जिससे अल्पकाल के लिए कुछ मिलता है। अब बाप डायरेक्ट आया है, सब उनको याद करते हैं कि आकर पावन बनाओ। ऐसे नहीं कहेंगे कि ये नॉलेज दे। ऐसे लक्ष्मी नारायण <clears throat> हमको बनाओ। मनुष्य की बुद्धि में तो श्री कृष्ण ही याद आता है। बाप को ना जानने के कारण कितना दुखी हो पड़ते हैं। अब बाप तुमको दैवी संप्रदाय का बनाते हैं। तुम शांति धाम जाकर फिर सुख धाम में आएंगे। बाप कितना अच्छी रीति समझाते हैं, बाप कितना अच्छी रीति समझाते हैं। शांति धाम जाकर फिर सुख धाम में आएंगे। बाप <clears throat> भल सुनते हैं परंतु जैसे कि सुनते, क्लास में बैठे हैं, भल सुन रहे हैं परंतु कान बंद है,
बुद्धि उधर जा, बुद्धि उधर, कान खुले बुद्धि
सुनते हैं जी, हाँ, बुद्धि बाहर चली जाती है, सुनते नहीं, सुनाई नहीं देता उनको। पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बाप आकर बनाते हैं। सारा दिन बाबा बाबा ही याद रहना चाहिए। स्त्री का पति पिछाड़ी कैसे प्राण निकल जाता है। स्त्री का बहुत लव रहता है। यहाँ तो तुम सब बच्चे हो, फिर भी नंबरवार तो है ना। तुम जानते हो ऐसे बेहद के बाप को हम घड़ी घड़ी भूल जाते हैं। बाप कहते हैं मुझे याद करने से तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, फिर भी भूल जाते हैं। अरे ऐसा बाप जो तुमको विश्व का मालिक बनाते हैं, उनको तुम भूलते हो। क्यों क्यों भूलते हो? माया के तूफान आएंगे, फिर भी तुम कोशिश करते रहो। बाप को याद किया तो वर्षा मिल जाएगा, वर्षा मिल जाएगा। स्वर्ग के स्वर्गवासी देवताएं तो सब बन जाते हैं, बाकी सजाएं खाकर फिर बनते, बाकी सजाएं खाकर फिर बनते हैं। फिर पद भी बहुत कम हो जाता है। ये सब नई बातें हैं, ध्यान में तब आएंगी, ध्यान में तब आएंगी जब बाप को, टीचर को याद करेंगे, याद करते रहेंगे। तुम टीचर को भी भूल जाते हो। बाप कहते हैं जब तक मैं हूं, जब तक मैं हूं, विनाश का समय आए और सब कुछ इस ज्ञान यज्ञ में स्वाहा हो जाए, तब तक पढ़ाई चलती रहे। जब तक सब कुछ स्वाहा नहीं हो जाता तब तक पढ़ाई चलती रहेगी। तुम कहेंगे पढ़ाया तो सब कुछ, और फिर क्या पढ़ाएंगे? वही तो मुरलियां हमको हम रिवाइज कर रहे हैं। वही दो तीन साल की मुरलियां हैं जिनको हम दो तीन साल बाद रिवाइज कर रहे हैं। क्या है ये?
बाबा का कड़े मतलब है जी पंद्रह मई से छुट्टियां नहीं होंगी, लगातार चलती रहेगी स्कूल।
हाँ, छुट्टी नहीं होती है जी।
हम्म
लगातार चलती रहेगी, कोई छुट्टी नहीं है, कोई संडे नहीं है।
<laughs> हाँ हाँ, कोई संडे नहीं है। बाबा कहते हैं नई नई पॉइंट्स निकलती रहती हैं। मुरली वही है, जितनी बार पढ़ोगे नई नई पॉइंट्स निकलती रहती हैं। तुम सुनकर खुश होते हो ना, तो अच्छी रीति पढ़ो। और सुदामा मिश्र जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो मेरे को दे दो। उसके पास चावल था, उसने चावल दे दिया, आपके पास जो कुछ है वो दे दो। वे भी करते रहो, ये भी बहुत बड़ा व्यापार है। बाबा व्यापार में बहुत बाबा व्यापार में बहुत फ्राक दिल थे। रुपए से एक आना धर्माऊ निकालते थे।
ओम शांति भाई जी।
ओम शांति।
वो जो सुदामा के चावल की बात बाबा कह रहे हो, बेसिकली संकल्पों की बात है ना, जो व्यर्थ और नेगेटिव संकल्प है वो बाबा को दे दो।
नहीं, बाबा आपके व्यर्थ संकल्पों का अचार डालेगा क्या?
तो बाबा क्या कहना चाह रहे हैं?
बाबा को अचार नहीं डालना। बाबा कहते जो भी तन मन धन जो पैसा है, जैसे सुदामा के पास चावल थे, तुम्हारे पास यदि दस रुपए हैं, सौ रुपए हैं, लाख रुपए है, मकान है, जो कुछ भी है, जो भी तन मन धन जो कुछ भी है ना, वो सारा स्वाहा करो। जब तक स्वाहा नहीं होगा तब तक घर नहीं ले जाऊंगा। और चाहे राजी खुशी स्वाहा करो, चाहे मेरे कहने पर जबरदस्ती स्वाहा करो, स्वाहा तो होगा ही होगा। नहीं तो बाढ़ भूकंप आकर के स्वाहा करेंगे, नहीं तो आप राजी खुशी स्वाहा कर दो। ये सब स्वाहा करना है, इसके बदले में मिलेगा आपको। रुपए से एक आना धर्माऊ निकालते थे। एग्जाम्पल दिया आगे, ब्रह्मा बाबा भी सोलह आने एक रुपया कमाया, सोलह आने कमाए, एक रुपए में से एक सोलह आने में से एक आना धर्माऊ निकालते थे मंदिर में या धार्मिक कार्य में सेवा में देने के लिए।
भाई जी ओम शांति।
ओम शांति।
भाई जी, तो जो हम भंडारे में डालते हैं वो सफल होता है या फिर जैसे हम कभी सेवा में देते हैं देवियों को, वो सफल, या दोनों ही होते हैं?
सफल सारा होता है, सबकी परसेंटेज अलग अलग है। चाहे आपने भंडारी में दिया, चाहे दीदी के हाथ में दिया, यदि दीदी ने अपने शरीर पर उसको यूज किया तो दीदी आपको कर्जा देगी, वो कर्जदार दीदी है। और यदि वो बाबा की सेवा में लगा और उसने अनेक आत्माओं को सुख पहुंचाया तो आपको अनेक आत्माओं से उसका लाभ मिलेगा, बाबा कुछ नहीं देगा।
ओके भाई जी।
फल घाटा पड़ता था क्योंकि सबसे पहले हमको डालना पड़ता था। कहते थे आप जितना जास्ती भरेंगे आपको देख सब भरेंगे, और आप जितना ज्यादा मतलब सेवा में लगाएंगे, ब्रह्मा बाबा कहते थे, तो आपको देखकर दूसरे भी करेंगे। आपने यदि सौ रुपए किए तो दूसरे भी सोचेंगे हम अस्सी नब्बे साठ पचास करें। <clears throat> तो बहुतों का कल्याण हो जाएगा। वे भी भक्ति मार्ग, यहाँ तो सब कुछ बाप को दे दिया, सब कुछ जो कुछ भी आपके पास है सारा शिव बाबा को दे दिया। बाबा ये सब कुछ लो, अब मुझे तुम नारायण बना दो। परंतु फिर भी बाबा ने उसको कितनी मेहनत करवाई। बाप कहते हैं तुमको सारे विश्व की बादशाही देता हूं। विनाश का साक्षात्कार, चतुर्भुज का भी साक्षात्कार हुआ तो उस समय समझ में आया कि हम विश्व का मालिक बनेंगे। बाबा की प्रवेशता थी ना, विनाश देखा, बस ये दुनिया खत्म हो रही है, ये धंधा आदि क्या करूं, जब दुनिया ही खत्म हो रही है फिर मैं धंधा क्या करूं, छोड़ो गदाई को, हमको रजाई मिल रही है। अब बाप तुमको भी समझा रहे हैं कि सारी पुरानी दुनिया विनाश होने वाली है, तुमको कुंभकर्ण कुंभकर्ण की नींद से जगाना है, कुंभकर्ण को नींद से जगाना है। कितना पुरुषार्थ करा रहे हैं तो भी तुम जागते नहीं हो। तो बच्चों को एक बाप को ही याद करना है, सब कुछ बाप को दे दिया तो जरूर एक बच्चे एक बाप ही याद आएगा। जब सब कुछ बाप को दे दिया, जहां हमारा धन होगा वहां हमारा मन होगा। तो तन मन धन तीनों बाबा को दे दो, फिर आपका मन कहीं और जा नहीं सकता। तुम बच्चे जास्ती याद कर सकते हो, जिनके माथे मामला नींद फिटे सो, मतलब उसी की नींद जो है ना फिट जाती है। जिसके सिर पर मामला होगा, जो सोचेगा कि मुझे सारे विश्व को स्वर्ग बनाना है, उनको नींद नहीं आएगी, वो चौबीस घंटे सेवा में लगे रहेंगे। बेचारियां मार खाती हैं, पति कितना सताते हैं, भल समझते हैं ड्रामा में है, हम कर कर ही क्या सकते हैं। कल्प पहले भी अबलाओं पर अत्याचार हुए थे, नई दुनिया तो स्थापन होनी ही है। बाप तो कहते हैं बहुत जन्मों के अंत के जन्म के अभी अंत में मैं प्रवेश करता हूं। बहुत जन्मों के अंत के जन्म के भी अंत में मैं प्रवेश करता हूं। तो जरूर हम ही गोरे थे जो अब सांवरे बने हैं। अब फिर बाबा हमें सांवरे से गोरा बना रहे हैं, हम जाकर श्री कृष्ण बनेंगे। इस चित्र को देखता हूं तो भी मैं अंत, अंत में मैं प्रवेश करता हूं। तो जरूर हम ही गोरे थे जो अब सांवरे बने हैं, मैं ही पहले नंबर में जाऊंगा।
हम जाकर श्री कृष्ण बनेंगे। ब्रह्मा बाबा कह रहे हैं मैं पहले नंबर में जाऊंगा और हम ही जाकर श्री कृष्ण बनेंगे। इस चित्र को देखता हूं तो ख्याल आता है कि ये जाकर बनूंगा। कृष्ण का चित्र देखता हूं तो मुझे ख्याल आता है कि ये जाकर मैं बनूंगा। तो बाप बच्चों को अच्छी रीति समझाते हैं। अब बच्चों का काम है समझकर दूसरों को समझाना। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, हम गोपी वल्लभी गोप गोपियां हैं। इस खुशी व नशे में रहना है। अंतर्मुखी बन विचार सागर मंथन कर बाप समान टीचर बनना है। सुदामा मिसल अपना सब कुछ ट्रांसफर करने के साथ साथ पढ़ाई भी अच्छी रीति पढ़नी है। विनाश के पहले बाप से पूरा वर्षा लेना है। कुंभकर्ण की नींद में सोए हुए को जगाना है।
ओम शांति भाई।
ओम शांति।
विनाश से पहले हम लोग तैयार हो जाएंगे, इसका मतलब।
पहले तैयार होना है ना।
हाँ
जब एग्जाम देने जाते हैं तो एग्जाम से पहले बच्चे तैयार हो जाते हैं ना।
जी।
जो बच्चे तैयार होते हैं तो भय मुक्त होकर एग्जाम देते हैं। जिनकी तैयारी नहीं होती है बेचारे आखिरी सांस तक, कमरे में घुसने तक भी किताब पढ़ते जाते हैं, पता नहीं कौन सी बात याद आ जाए। वरदान, मधुरता के गुण द्वारा द्वारा संस्कार मिलन करते हुए मंगल मिलन मनाने वाले होली हंस भाव। जैसे होली पर रंग खेलते और एक दो का मुख मीठा कराते मंगल मिलन मनाते हैं, ऐसे आप होली हंस बच्चे जब एक दो को रूह रूहान रूहानियत के रंग के संग का रंग लगाकर मधुरता की मिठाई खिलाते हो, आपके नयनों से, मुख से, चलन से मधुरता प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देती है, तब मंगल मिलन अर्थात संस्कार मिलन होता है। आपस में संस्कारों का मिलन होना ही प्रत्यक्षता का आधार है।
इसी से ही जय जयकार होगी। स्लोगन है विदेहीपन का अभ्यास करो, यही अभ्यास अचानक के पेपर में पास कराएगा।
पानी का अभ्यास करो तो पेपर अचानक के
अच्छा,
ओ
पेपर में।
ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें। Nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।
शांति बाबा।
भाई जी,
हाँ जी,
गुड़ गुड़धानी बना दी, इसका क्या मतलब है?
एक है ना गेहूं होती है, उसको उबाल कर सुखाकर फिर भूनते हैं, फिर जौ का भी बनाते हैं, गेहूं का भी बनाते हैं। जौ को कूटना पड़ता है उसके छिलके हटाने के।